इंग्लिश कैसे सीखें यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम इस स्टोरी को ट्रांसलेट करेंगे और इसकी वर्ड मीनिंग भी आपको बताएंगे और साथ में आपको ग्रामर से जुड़ी, टेंस से भी जुड़ी बातें बताई जाएंगी, जिससे आपको इंग्लिश लिखने, पढ़ने, बोलने और समझने में आसानी हो। तो देखते हैं इस वीडियो में हम क्या सीखने वाले हैं इस कहानी के माध्यम से, जिसका नाम है Foolish Donkey, मूर्ख गधा। फूलिश का मतलब क्या होता है? मूर्ख, या फिर जिसे हम बेवकूफ़ कहते हैं। डंकी का मतलब तो गधा होता है, मूर्ख गधा। इस तरह के जो वर्ड्स आते रहते हैं, फूलिश, वाइज, ब्रिलियंट, लेजी, ये कहानियों में इसीलिए बार-बार रिपीट करके लिखे जाते हैं जिससे आपको आसानी से इंग्लिश बोलने आ जाए। ये सारे वर्ड्स डेली यूज वर्ड्स में से आते हैं जिसकी आवश्यकता हमें रोज़ पड़ती है। तो Foolish Donkey, मूर्ख गधा। अ सॉल्ट सेलर, एक नमक बेचने वाला। सॉल्ट का मतलब क्या होता है? नमक। इसको जान लें, इसे साल्ट नहीं बोलते, इसे सॉल्ट पढ़ते हैं। क्या पढ़ते हैं? ये है सॉल्ट। सॉल्ट सेलर, सेल का मतलब होता है बेचना, सेलर का मतलब बेचने वाला। एक नमक बेचने वाला used to carry the salt bag, नमक के बैग को ले जाया करता था, ढोया करता था। कैरी का मतलब होता है ढोना, ढोया करता था। द सॉल्ट बैग, नमक के बैग को, बैग का मतलब ऐसे झोला होता है, हम इसे यहाँ पर बैग ही कहेंगे। ऑन हिज डंकी, अपने गधे पर, टू द मार्केट, बाजार के लिए, एवरी डे, रोज। एक नमक बेचने वाला अपने गधे पर बाजार के लिए रोज नमक का बैग ढोया करता था। एवरी डे का मतलब क्या है? रोज, जिसे हम कहते हैं डेली भी कह सकते हैं। क्या कह सकते हैं? डेली। मार्केट का मतलब होता है बाजार। ऑन द वे, रास्ते में, they had to cross a stream, उन्हें एक नदी पार करनी पड़ती थी। स्ट्रीम का मतलब ऐसे तो होता है धारा, जो पानी की धारा हो उसे, लेकिन इसे छोटी नदी भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसे? Small river. Small, small river को हम स्ट्रीम कहते हैं। तो उन्हें एक छोटी सी नदी भी पार करनी पड़ती थी। वन डे, एक दिन, the donkey suddenly tumble down, एक दिन अचानक गधा लड़खड़ा कर गिर पड़ा। टम्बल डाउन का मतलब क्या होता है? लड़खड़ाना और गिर पड़ना, हम इसे कहेंगे लड़खड़ाना। द स्ट्रीम, उस धारा में, एंड और the salt bag, and the salt bag और नमक का थैला, also fell into the water, वो भी पानी में गिर गया। The salt dissolve in the water, नमक पानी में घुल गया। डिसॉल्व का मतलब क्या होता है? घुलना।
एंड हेंस और तब से the bag became very light तब से बैग बहुत हल्का हो गया। लाइट का मतलब यहाँ पर होगा हल्का। क्या होगा? हल्का। इसका उल्टा क्या होता है? हैवी। इसी लाइट का मतलब आग जलाना भी होता है, पिछली स्टोरी मैंने आपको बताया है। और इसी लाइट का मतलब प्रकाश भी होता है। तो लेकिन यहाँ पर इसका मतलब होगा हल्का। वो बैग बहुत हल्का हो गया टू कैरी, ढोने के लिए, ले जाने के लिए। द डंकी वॉज हैप्पी, गधा खुश था। देन तभी the donkey started to play the same trick every day. Then यानी फिर से, तब से वो गधा स्टार्टेड टू प्ले करने लगा। प्ले का मतलब क्या है? हम कहेंगे डू, करना। वो करने लगा द सेम ट्रिक, वही तरीका, एवरी डे रोज। ट्रिक का मतलब है यहाँ पर चाल, हम इसे कहेंगे चाल। तो वो यही चाल रोज चलने लगा। The salt seller came to understand, ये बात नमक बेचने वाला समझ गया। केम टू अंडरस्टैंड हो चाहे केम टू नो हो, एक वर्ड होता है कम टू नो। क्या होता है? Come to know. Come to know का मतलब होता है जानना, या फिर चाहे कम टू अंडरस्टैंड हो, इसका भी मतलब होता है जानना या फिर समझना। तो यहाँ पर केम टू नो है, समझ गया, वो नमक बेचने वाला समझ गया द ट्रिक, इस चाल को, एंड और decided to teach a lesson to it, और उसे इसने एक पाठ पढ़ाने का निश्चय किया। डिसाइडेड का मतलब क्या है? निश्चय किया। टू टीच, ऐसे तो टीच का मतलब होता है पढ़ाना, लेकिन यहाँ पर होगा सिखाना। उसने एक सबक सिखाने का निश्चय किया। द नेक्स्ट डे, अगले दिन, ही लोडेड अ कॉटन बैग, उसने एक कॉटन का बैग लाद दिया। लोड का मतलब होता है लादना, लोडेड का मतलब लाद दिया, कॉटन का मतलब होता है रुई। क्या होता है? रुई। रुई का बैग लाद दिया ऑन द डंकी, गधे पर। अगेन, एक बार फिर, it played the same trick, उसने यही चाल चली। प्ले द ट्रिक का मतलब क्या होता है? चाल चलना, चाल चलना। होपिंग दैट, ऐसी आशा करते हुए कि the cotton bag would still become lighter, कि ये रुई का बैग भी हल्का हो जाएगा। देखिए यहाँ पर है लाइटर। जब हम किसी दो चीज़ की तुलना करते हैं या फिर उसमें और का सेंस आता है, जैसे और हल्का हो जाएगा, तो ये इट वुड स्टिल बिकम और लाइटर, ये अब भी और हल्का हो जाएगा। किससे हल्का हो जाएगा? पहले वाले की तुलना में। तो इसलिए लास्ट में हम ई आर लगाते हैं, ये कंपैरेटिव डिग्री होती है। ये सारी चीज़ें आपको धीरे धीरे समझ में आएंगी। बट लेकिन द डैम्पेन कॉटन, लेकिन भीगी हुई रुई, डैम्पेन का मतलब होता है भीगी हुई, भीगी हुई, यहाँ हम कहेंगे भीगी हुई रुई बिकेम वेरी हैवी, वो बहुत भारी हो गई, टू कैरी ढोने के लिए, एंड और द डंकी सफर्ड, और वो गधा पीड़ित होने लगा। सफर्ड का मतलब क्या है? सफर का मतलब होता है पीड़ा सहना, पीड़ा सहना, यानी उसे और परेशानी होने लगी, उसे बैग उठाने में बहुत दिक्कत होने लगी। The donkey learn a lesson, गधे ने एक पाठ सीखा। क्या सीखा? It did not play the trick any more after that day, उस दिन से उसने इस तरह की कोई और चाल नहीं चली। And the seller was happy, और वो बेचने वाला खुश हो गया। मोरल ऑफ द स्टोरी, हमें इससे क्या नैतिक शिक्षा मिलती है इस कहानी से? लक वोंट फेवर ऑलवेज, भाग्य हमेशा साथ नहीं देता है। ऑलवेज का मतलब हमेशा, फेवर का मतलब यहाँ पर होगा पक्ष या फिर साथ देना। क्या होगा? साथ देना। लक का मतलब होता है किस्मत या फिर भाग्य। भाग्य हमेशा साथ नहीं देता है, इससे हमें ये शिक्षा मिलती है। उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में बताई गई वर्ड मीनिंग्स आपको अच्छी लगी होंगी। आपको कौन सा वर्ड सबसे अच्छा लगा इसे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करके जाइएगा और चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब कीजिएगा, क्योंकि आपको इसी तरह की ढेर सारी वीडियोस मिलने वाली हैं। और अपने किसी न किसी एक दोस्त को ये वीडियो शेयर कर दीजिएगा। तो चलिए मिलते हैं फिर अगली वीडियो में।